<laughs> अरे ये फ़ोन आ गया था, उसको कट करने में क्या हुआ कि वीडियो ही कट गया। हम्म, तो <laughs> वो वाला वीडियो अलग चला गया। तो मैं इस वीडियो में आपको उसी टॉपिक पर कंटिन्यू कर रहा हूँ, ठीक है। तो वेलकम, चलते हैं आगे। तो हमने देखा था कि हमने V X, S X, V Y और एस वाई यानी कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकाल लिए थे फोर सेकेंड के बाद। मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि मैं इतना ये वेक्टर को ऐसे क्यों बता रहा हूँ, मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको वेक्टर्स अच्छे से समझ में आ जाएं, उनका यूज करना आ जाए, उनका एडिशन, सब्सट्रैक्शन, डायरेक्शन वगैरह, मैग्नीट्यूड, वैल्यू सब निकालना आ जाए और उनको अलग-अलग आप समझ में, में भी पाएँ कि आखिर वेक्टर का एप्लीकेशन कैसे होता है, उनका, उनका मतलब यूज अच्छे से आपको आ जाए। इसीलिए मैं ये प्रॉब्लम उठाया, ठीक है। तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलांग हमारा काम हो चुका था। अब हम जेड एक्सिस की ओर आते हैं। जेड एक्सिस की ओर फोर्स कंपोनेंट कितना था, total combined force component, total force जब हमने ये वन और टू, एफ वन और एफ टू को जब जोड़ के टोटल फोर्स निकाला था तो ये आया था F equal to eight I plus twelve J plus eighteen K. तो उसका जेड कंपोनेंट कितना था, एटीन के। के मीन्स अलोंग जेड एक्सिस की बात हो रही है, ये इंडिकेट कर रहा है के। तो अब हम के एक्स, जेड एक्सिस के अलोंग हमारा फोर्स तो पता हो गया, तो जेड एक्सिस के अलोंग बॉल का एक्सेलरेशन कितना होगा, एफ जेड अपान मास, ये तो आपको पता ही है। तो ये आ गया आपका एटीन के, जेड एक्सिस के अलोंग फोर्स आपका एटीन के और मास टू यानी नाइन के मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि सब कुछ हम न्यूटन मीटर और second M K S system use कर रहे हैं। तो ये आ गया आपका acceleration along the Z axis, A X लिख रहा हूँ मैं, जेड एक्सिस। अब हम जेड एक्सिस की बात कर रहे हैं, तो जब एक्सेलरेशन आ गया तो final velocity of the ball after four second V Z vector equal to nothing but U Z initial velocity of the ball along z axis plus acceleration of the ball along z axis into time. Time आपको पता है फोर सेकेंड और यू जेड भी आपको पता है जीरो के, क्योंकि बॉल हमारा शुरू में एकदम रेस्ट में था, it has no Velocity along X axis, Y axis और जेड एक्सिस, तो आप इसको जीरो के वेक्टर के कैप मीन्स डायरेक्शन लिख सकते हो, प्लस ए जेड निकाल चुके हैं आप नाइन के और टाइम फोर सेकेंड, फोर सेकेंड बाद सब पूछा जा रहा है, तो आपका आ गया ये थर्टी के कैप, थर्टी सिक्स के कैप मीटर पर सेकेंड, ये आ गई आपकी वेलोसिटी। और जेड एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेसमेंट, तो आप जानते ही हैं, फार्मूला फिर से लगाइए, U Z T plus half A Z T square. U T plus half A T square आप पढ़ चुके हैं न्यूटन लॉ, अलोंग केवल जेड एक्सिस की बात हो रही है तो जेड जेड लगा देते हैं यहाँ पे, और ये जीरो के initial velocity zero, time four second plus half A Z acceleration along the Z axis आपको पता ही है नाइन के और टाइम फोर स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा, ये तो आएगा आपका जीरो के कैप और प्लस ये कितना आ जाएगा सेवेंटी टू के कैप और total seventy two के cap metre along Z axis, के कैप है ना जेड एक्सिस। तो आपको दोनों चीज़ें फिर से पता चल गई कि, कि, कि अलोंग अगर जेड एक्सिस की बात करेंगे तो वेलोसिटी फोर सेकेंड के बाद बॉल की हो जाएगी नाइन के कैप और उसका जो डिस्प्लेसमेंट होगा अलोंग जेड एक्सिस वो आ जाएगा आपका सेवेंटी टू कैप। वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट आप जानते हैं मीटर पर सेकेंड और मीटर में हम ले रहे हैं, ठीक है। तो ये आ गया आपका सारा डाटा। अब हम निकालेंगे पोजीशन और displacement of the ball after four second. तो हमने सारा डाटा निकाल लिया है, हम्म, अब हम इसको लिखेंगे केवल। तो मान लो ये आपका पॉइंट पी है जहां पर फाइनली हमारा बॉल पहुंच चुका है चार सेकंड के बाद। तो चार सेकंड के बाद पॉइंट पी, पॉइंट पी का जो पोजीशन वेक्टर होगा ओपी वेक्टर, वो क्या होगा, final displacement point minus ओरिजिन पॉइंट। तो फाइनल डिस्प्लेसमेंट कहाँ तक एस एक्सिस के अलोंग कहाँ तक पॉइंट पहुँच गया था हमारा चल के डिस्प्लेसमेंट 32 आई यानी 32 मीटर। वाई एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेसमेंट 48 जे यानी 48 मीटर, और के एक्सिस के अलोंग हमारा डिस्प्लेसमेंट हो गया था 72 के कैप यानी 72 मीटर। तो ओपी वेक्टर हमारा आ गया total position vector 32 minus origin के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं तो, तो ओरिजिन वाला पॉइंट हमारा ओ है जो कि जीरो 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 है। अगर और कोई अगर ओरिजिन होता पॉइंट तो उसको माइनस करते, ये चीज़ें हम आपको अच्छे से बता चुके हैं। और plus forty eight minus zero J, वो देखो फोर्टी एट जे था, और plus seventy two minus zero K, यानी हमारा जो पोजीशन वेक्टर आया फाइनली डिस्प्लेसमेंट यानी मोशन होने के बाद वो आया आपका thirty two I plus forty eight J plus seventy two K. देखो जब हमारा origin point zero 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 होता है ना, जब हमारा origin point zero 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 होता है तो हमको कुछ नहीं करना होता है, बस हमको सीधा वही वैल्यू रख देनी होती है। लेकिन अगर हमारा origin point zero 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 ना होता, कुछ और पॉइंट होता, तो हमें यहाँ वो पॉइंट रखना पड़ता, तब वो वाला पोजीशन आता कौन सा, X two minus X one I X plus ऐसे करके, Y two minus Y one J ऐसे करके, हमने आपको बहुत अच्छे से बता रखा है। तो फाइनली हमारा जो जब बॉल चल के पी तक पहुंच गया तो हमारा पोजीशन वेक्टर ये आया, और पोजीशन वेक्टर आया, हाँ मतलब पोजीशन भी आ गई और पोजीशन वेक्टर भी आ गया। अच्छा हाँ पोजीशन आ गया, आप पूछा टोटल डिस्प्लेसमेंट बताओ, अच्छा मतलब कितनी, कितना दूर तक वो आखिर चला, आखिर उसकी कुछ वैल्यू होगी ना, ओरिजिन से उसकी कुछ फुल मतलब ये, ये लेंथ बताओ कि कितनी दूर ये, ये हुआ। आपने X axis S X, Y axis S Y और जेड एक्सिस मतलब एस जेड, ये सब आपने मीटर में निकाल लिया था कि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग 32 मीटर चला, वाई एक्सिस के अलॉन्ग 48 मीटर चला और जेड एक्सिस के अलॉन्ग 72 मीटर चला। ये आपने अलग अलग निकाले थे। अब वो बोल रहे हैं कि हमको फाइनल लेंथ बताओ कि वो कितने मीटर चला, यानी ओपी, टोटल ओपी बताओ। तो ओपी यानी टोटल बताओ, तो ओपी का हमसे पूछा जा रहा है मैग्नीट्यूड यानी ओपी का मॉड, तो कितना आ जाएगा 32 square plus 48 square plus 72 square. इसका, इसका स्क्वायर निकालो, उसका रूट निकालो, पॉजिटिव वैल्यू में मीटर। अब इसको तो आप लोग सॉल्व करके लिखो, ठीक है। तो ये आ गया आपका फाइनल ओरिजिन से उसकी, उसका फाइनल डिस्प्लेसमेंट यानी उसका फाइनल डिस्टेंस, जो कि आप मीजर करोगे, ठीक है, कि अभी ये ओरिजिन से इतनी दूरी पर फाइनली है। Total length, length O P, O P means length, length. ये मेरा माइक्रोफोन गिर ना जाए भाई, बड़ा महंगा आता है, ठीक है। तो टोटल हो गई, टोटल आपका मीटर में टोटल डिस्प्लेसमेंट भी निकल आया और उसका पोजीशन वेक्टर भी निकल आया। अब हम देखते हैं ये final velocity of the ball. तो फाइनल वेलोसिटी वेक्टर यानी कि उसका एक्स कंपोनेंट, उसका वाई कंपोनेंट, या सीधे सीधे ऐसे कह लो कि फाइनल जो वेक्टर होगा उसका एक्स वेक्टर, उसका वाई वेक्टर और उसका जेड डायरेक्शन में वेलोसिटी वेक्टर। वेलोसिटी जो फाइनल जो आएगी वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग उसका वेलोसिटी वेक्टर, वाई एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी वेक्टर और जेड एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी वेक्टर। और कह सकते हो कि वेलोसिटी के आई कंपोनेंट, जे कंपोनेंट और के कंपोनेंट का कॉम्बिनेशन। तो आई कंपोनेंट we x आप निकाल चुके हैं sixteen I plus twenty four V Y twenty four J, ये देखो हैं, और वी जेड यानी नाइन के। ये आ गया टोटल आपका velocity vector metre per second, आगे यूनिट लिख सकते हैं। लेकिन और अगर आपसे कोई पूछे, ये, ये तो है आपका फाइनल वेलोसिटी वेक्टर, अगर आपसे कोई पूछे कि फाइनल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड यानी नेट वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी होगी, तो न्यूमेरिकल वैल्यू यानी उसकी केवल उसका मैग्नीट्यूड पूछा जा रहा है, तो अंडर रूट वही उसके आई जे कंपोनेंट का स्क्वायर करके 24 स्क्वायर और प्लस के कंपोनेंट 9, 9 का स्क्वायर, 16 स्क्वायर, 24 स्क्वायर, 9 का स्क्वायर, और इसको सॉल्व कर इसकी वैल्यू रख के अंडर रूट करके उसकी वैल्यू निकाल के पॉजिटिव वैल्यू निकाल के उसको लिखोगे आप मीटर पर सेकेंड। ये आज गई आपकी फाइनल वेलोसिटी की न्यूमेरिकल वैल्यू, ये फाइनल वेलोसिटी का vector X axis, Y axis और जेड एक्सिस के अलॉन्ग अलग-अलग वेलोसिटीज उस बॉल की, ये भी आ गया। इसी प्रकार ये आपका आ गया फाइनल बॉल जब पहुंचेगी 4 सेकंड बाद पॉइंट पी पर, तो उसकी ओरिजिन से फाइनल डिस्टेंस यानी न्यूमेरिकल वैल्यू इन मीटर, ये उसका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, और आई एक्सिस और जेड एक्सिस, जे एक्सिस और के यानी आई जे के मीन्स एक्स वाई और जेड एक्सिस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट, यानी एक्स एक्सिस पर 32 मीटर, जेड एक्सिस के अलोंग वो 48 मीटर और के एक्सिस के अलोंग वो यानी जेड एक्सिस के अलोंग वो 72 मीटर मूव करेगा। टोटल ऐसे लिखेंगे और टोटल जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो इसका न्यूमेरिकल वैल्यू निकाल के करेंगे, ठीक है। और उसकी जो डायरेक्शन होगी वो भी आप चाहे ओपी कैप निकाल लो तो ओपी कैप एफ कैप के इक्वल ही आएगा जो आप निकाल चुके हो, क्योंकि बॉल हमारा शुरुआत में एकदम रेस्ट में था। तो ना मानो तो निकाल के देखो ओपी कैप एफ कैप आना चाहिए। जो फोर्स की डायरेक्शन थी वही आपकी पोजीशन की डायरेक्शन आएगी। तो ये हुआ आपका वेक्टर का एक एक्सरसाइज जिससे आप वेक्टर के बारे में एनालिसिस करना सीख गए हैं, ठीक है। अब हम नया एपिसोड बनाएंगे और उसमें हम सीखेंगे कि वेक्टर की मदद से रिलेटिव मोशन कैसे सॉल्व किए जाते हैं, रिलेटिव मोशन कैसे सॉल्व किए जाते हैं। मतलब रेन की प्रॉब्लम्स है, रिवर्स फ्लो होती है, तैरना, स्विमिंग है ना, एयर फ्लो, ये सब हम कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, वेक्टर की ही हेल्प से। तो wait for the next episode, episode number 24, 23 <laughs> जो भी है, इसके बाद जो भी आपका एपिसोड बनेगा उसके लिए आप वेट कीजिए। Then we will see the new concepts about the relative velocities. Okay, तो तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। इसको अच्छे से समझ लेना और वो वैल्यू वैल्यू सब निकाल लेना, ठीक है। Okay, bye bye.